आज बिला हम युद्ध शृत्वातर रोजीम, स्मिल्या रॉमान रॉद्ध वासले वालेकुम हर्वारी CSS अन्याइन गंडमी किसे, मैं आपके हैंश्म में हाजित हूँ आज का मारे टापिक है, History of Pakistan in India, यहनी endo-park history आम तोर पर इसको हम endo-park history भी कहते हैं यहे दे हिस्ट्री आफ इन पाकिस्तानी से स्बजेट्ट है और इस सीप्जेट earlier से 100 मार्स सो मार्स और इसमें हम 32 मेजर टापिक्स juegos बार करते हैं यह सब्सक्राइब के लिए हेस्ट्री शुदू होती है, 712 जब मुहम्मद देर खासिन आये थी, वहां से लेके तेर्ड टूडे यह 2020 तक हम इसको बाने काते हैं, यह 712 से लेके 2020 तक हम इसको बात करते हैं, और हेस्ट्री ऑफ पाकिस्तान और हेस्ट्री ऑफ इंडिया दुन को, चुकि बैसिकली इंडिया और पाकिस्तान फ्रम स्टार्ट एक ही जगा रहते थे, एक कम्यूनिटी के अंदर है, एक उनका मुल्क था, तो उनकी हिस्ट्री को भी हम जुदा नहीं कर सकते हैं, एक ही मुल्क में जिसको हम हिंडुस्तान कहते थे, तो इसका जो कासिम की एराइबल होती हैं, और आज तक, अब ये दर्स टापिक कौन-कौन से ही, क्या-क्या है, चलो चलते हैं इसको, देखते हैं वन गाई वन, फर्स्ट जो है, मुस्लिम रूल एंडिया, इस इंडिया में मुसल्मानों का जो रूल है, मुसल्मानों की जो रूल है, कि जो फर्स्ट मेसिज भी है, और तो एक तिजारत के ज़रे से कम्यूनिकेशन होती थी, डिफरिंट टाइम्स में लोग आते थे, इवन चैनल तक अरब जाते थे, तो एक तो और कम्यूनिकेशन होती थी, सिर्फ रूड यहां से, इसके इलावे यहां लोग आते थे, रिलेशन है, पिर मुसल्मानों के साथ उनके आपस में इंडास्टेंडिंग बेल्ड हो गई, इस बेस पे इसलाम जो है, आहिस्ता रफ्त रफ्त रफ्ता से निकल का के पंजाब, पिर इसलाव होते होते हैं, पूरी जो इंडो पार जिसकों कहते हैं, यह हिंदुस्तान जो मुसल्मानों कی ह्कॉमत नहीं, यहां पर जिर में से मुखानान रहें, आहिर यह जो थे, और मोगल ते और मोगल के बाद पिर अंग्रेज आए और पिर अंग्रेजों के बाद पिर पर्टिशन होई और पर्टिशन में हम देखते हैं कि एक एंडिया का पार्ट बन गया एक पाकिस्तान का हिसा बन गया तो मुसल्मानों की जो सिविलिजेशन रही मुसल्मानों की जो अंदानों की सुरत में, मुख्तलिफ बादशाहत की सुरत में, मुख्तलिफ शिप में, मुसल्मानों की प्रेजिंस रही, आइदर किसी भी गुड में, आइदर बैड में, तो ये ओपिर्स की हम उपर बात करते हैं, फिर उसके बाद मुसल्मानों की एड्मानिस्टेशन सिस् भी रही और जब पाकिस्तान की partition हो रही थी एंड़ और पाकिस्तान की तो 526 यहाँ पर इसका मतलब यहाँ नवा, भाउन, वडेरे मुटलेफ किसम की स्टेट बनी हुई थी तो इस system के हवाले से हम इसमें बात करेंगे तिर उसमें इनका social economic political system किया था मुसल्मानों जब इंडिया पे हुकुमत की यही जब तक इसे इंडिया के अपनी हो गई तो इंडो पाक में combined history की जब हम बात करते तो इसमें क्या मुसल्मानों ने क्या इंडिस्ट्री के डिवेलिप की क्या music sector में डिवेलिप की क्या religion के सेक्टर में development हो गई Muslim फिर financial system क्या रहा पिर economic system को कैसे तर रगा गया तो यह first part में हम इनके हवाले से बात करेंगे सिर्ट्री पोजिशन है ओ है फिर यहां पे जब East India Company की सुरत में UK की हकुमत आई अंग्रेजों की हकुमत आई अटाथ सुस्टावन से उनिस सुस्टालीस तर इस पे हम बात करेंगे जब बरतिश आये और उन्होंने अपनी imperialism यहां established की और पिर उसकी East India Company आती है पिर East India Company के यहां पर क्या क्या डिजाइन्स है और किस तरीके से और जो है डाउनफाल हो जाती है मोगल और पिर उसके result में वासिट जाती है अटाथ सुटावन की war of independence जिसकों कहते है और पिर उ उसके बाद अंग्रेज के सथा में आपको पाय करते हैं तो इस पर बात करेंगे तरड में हम constitutional and political reforms है जब अंग्रेज आये तो उन्होंने constitutionally or legally, politically different reforms की अटाथ साथावन से 1947 तर क्योंको हकोमत चलाते है और जब आप हकोमत चलाते हो तो आपको time से time पता चलता है कि किस के इस department में मुझीद की capacity है किस department को में मुझीद improve कर सकता हो का पर में reform कर सकता हो किस जगह में मुझी legislation की ज़रूरत है तो इन उन्होंने अटाथ साथावन स से लेकिए 1947 तक different constitutional political reforms की और इसी बैस पे उनकी reform के बैस पे political parties होई पहले Congress होई 1888 में पर उसके बाद मुस्लिम लीग 1906 में मुस्लिम लीग की हो गई तो यह different political parties emerging हो गई तो इसके बाद जो है इसी दवरान हम देखते हैं कि 1935 Act कहता है first assembly इंतहाबाद भी हो है, legislative assembly भी उवजूद मैं तो ओ लोग जिसको पहले जो है अपने घुलाम समझते थे पर उन्होंने legal legal funding उनको दी उनकी political parties भी बनी, उनको participation का हग में रिया गया, properly उनको legislation assembly में भी हग दिया गया तो इसमें बात करेंगे, फिर उसके बाद मुस्लिम struggle for independence मुसल्मानों ने independence के लिए struggle की, तो एक pre ही और एक post पहले वाले की अगर हम बात करते हैं, प्री बहुत पहले की हम बात करते हैं, शाव लियुला थे, साइद इहमत शहीद ते, साइद इहमत खान थे, यह तरी major important contribution, शाव लियुला जिस दावत में ता मोहलिया हकूमत के जव कोशिश की कि उन्हें इहतिलाफात के उपर control हासिल करें, तो इसलिए से शाव लियुला की, पेसाद साइद इहमत हान, पेसाद इहमत शहीद जो ते, साइद इहमत हा शहीद जो ते, और यह ते contribution रही मुसल्मानों को, हकूमत को काइम दाएम रखने के हावाले से, पेसाद स इहाद जो की बहुत ज़्यदा जो डिसलाइकली स्थी बहुत जो नफरती तो वर्ड मुसलिम ज्यादा थी ऐस कंपेर तो दूसरे सेगमेंट के, तो तो देर फूर साइद में कोशच की कि मुसल्मानों को एड़ेस्ट किया जाए, मुसल्मानों के इस बात पर अमादर किया इंडिया है, पर्टिशन आफ बंगाल है, शिबला डिपोटोशन है, लकनव है, हिलाफत मुमेंट है, तो यह डिफरिंट सब मुमेंट भी चलती रही, डिफरिंट टाइम्स में, यह उस ट्रगल है, जो के मुसल्मान चलाते रहे, और मुसल्मानों का एम यह था, क्योंकि इस से पहले सजियों तक यह पर इंडियो पार्प मुसल्मानों की खुमत थी, तो यह था चाहते थे कि इस इंडिया कमनी इस रहकुमत ने की दुबारा मुसल्मानों के हवा ले किया जाए, पर पकिस्तान मुमेंट रहावाले से हम बात करते हैं, यह तो हम आमें बहुत प् 1830 और पर इसके बाद roundtable conferences हुई पर लहोर resolution 1940 और पर उसके बाद काईज़िजम की participation पाईज़िजम का रोल काईज़िजम है पर Muslim League खासका जो की contribution है यह बहुत important रही और finally जो है अंग्रेज़ों को मजबूदी की सुबते हाल में 47 में इंडिया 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 पाकिस्तान हम बात करेंगे हैस्टियों पाकिस्तान को 47 से लेकर 10.5 तक हम बात करेंगे इसमें मुगतलिफ चेलेंज़िज़ है काईज़ा मुहमद अली जना थे बौवान अल जनर थे पिर मुटलिफ किसम के हकोमडान आये मुटलिफ के लोगों ने डिफार्म्स लाए मु इन पालिटेक्स में अयूब हान यहिया हांग और जनरल स्या परवेश मुशरफ इनकी रिजीम रही और इसके लावज सेवल मिलेटरी पाकिस्तान के अंदर इनकी जो रिलेशनशिप है जो एक फ्रबलेमेटिक आसपेक्ट है या फ्रबलेमेटिक अरियास है जिसको कह सकते जब सिविलियन एक साइट पर है जिस पर है सिविल मिलेटरी इलेक्शनशिप का बहुत इंपॉर्टेट एक आयट इस पर हम बात लेंगे पेस्पिलिशन आफीस पाकिस्तान जो है बंगलेश की सिपिलिशन और इफेक्ट के उपर बात करेंगे हमुद औरहमान कमिशन इस्ट पाकिस्तान बंगलेश की जो काजिस है जो सिपिलिशन काजिस है क्या है क्या है क्या हो जो हाथ पिता कि प्रपर ली बैलेंस की आप डिविलिप कर सकें पिर वर्किंग एडिमोक्रीसी पाकिस्तान में डिमोक्रीसी की वर्किंग लेक तलिहां और स्टार्ट भी तो पर उसके बाद जो इसके बाद बिन जीर बट्टू नवास शरीप और इनकी आपस में जो चेंजिस का पीरिंटी का जो पीरिंटी का पाकिसान की उसमें बहुत डिप्लोगा फ्रब्लमेटिक है पर इस डिमोक्रीसी हैं पर मुझेशन पॉलेटिकल पार्टी पाकिस्तान हैं और पर इनके बार हैं मुतलिक प्रेशल गूप सेहं फ्रम टाइम तो टाइम और उनकी भी एंफार्टन एक्टर रोल उप प्लेग काते हैं दा पॉलेटिकल पाकिस्तान में और फाइनली जो टेंटापिक है वो है अजए दस डापिक जो हैं ओर फारंद पालिसी ऑफ पाकि बहुत अज़ा तो मैं आप खावाले से कर दूगा मैं तो कोशे कर दूगा कि आपको इस तरह की किताबी दूए जो है आपके रिए Constitutional and Political History of Pakistan हमीद हान साब की किताब है बहुत जबतस किताब है जो आपके लिए बहुत हेलफुल भी है पर उसके बाद जो है आप दिस्टरगराफ पाकिस्तान श्र prés नकिहा पहसेर किताब है दिस्टरगरेव पाकिस्तनी बहुत साब बढ़े पाकिस्तान किमें प् neighborhood जिस्टरगराइए जैसे जी बहुत साह्ता थी चीज आप गैन कर सकताया बहुत साजारान जारể अब आप इसके बादे मिनालेच असल करन सर्थ हो, बलकि मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, कि आप खुशचे करें कि इंडोपाक हिस्ट्री में, मैं जो नोर्स ये मैठेरियल आपको दो, मैठेरियल स्टुडी कर ले तो इंचल आपकी पॉस्ट हो जाएगा, इस ये इंप पेपर है, इसमें बहुत ज़रा आपके लिए हेल्फुल है, बहुत ज़रा आपको हेल्प मिल जाती है इसके पेपर में, तो इससे आपके लिए ये भी है, दुसरी बात ही है कि पाकिस्टान अफेयर में हेल्फुल है, करन अफेयर में भी हेल्फुल है, जो कि पाकिस्तान क मेरे हावाले से इंट्रिवी के हावाले से भी हो जाती है, अगर आप यह कर ले तो साथ में बुर्टीन और पेपर भी एज़ी आप प्रेपर कर से कि आप डिफरेंट मैटाइल को भी इस्तिमाल करें ता कि आपकी नालिज आपके इसके बारे में जो अधिया है, उसमें खातर और एज़ाफा हो सके पर उसके बाद एकड़मी का वाले से आडवर्ट से एससे एकड़मी, फ्रम लास्ट फिर इयर्स इस फील्ड में काफी एक्टिव है, और क्रोना वाइरस की सुरते हाल में बिज़ाफार स्टूर्ट जो इनके इंटरस्ट भी है, को घर बैटके और एज़ी प्रिपेर का सक इसमें एक तो सुर्ट इंडेस्ट्रेंस के विल्या से इसके बाद एक्रामिक सुचिवरेशन भी एसराइक के बंदा एफोर्ट नहीं कर सकता है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपकी इंटरस्ट है, तो आपके अकड़मी किसी भी तरीके से जाइन करो, और को शक्र लो वहां से लेक्षर को कंटीनीव रखें, अगर आप चाहते हैं या ज़्काइब सकता हैं, आपके पाकिस्टान अपयर और पाकिस्टान के बागी पेपर आपके पाकिस्टान के हवाले से और होरे से इनफर्मेशन हो जदन लाली जो तो मैं आपको कहुंगा, सजेस्ट करें हो कि आप एंडो पार्केस्टिर लाजमी रखें, एंडो पार्केस्टिर आपके लिए बहुत मुफीद हैं, आपको कोई फ्राब्लम हो तो आप मुझे होच सकते हो, टेंक्यू, अल्लाहाफिस